Hello guys, this is Vinay और आप देख रहे हैं PiFi Learning. लास्ट लेक्चर के अंदर आप लोगों ने पढ़ा आपका मैश एनालिसिस और अब हम इसके अंदर आपका पढ़ना स्टार्ट करने वाले हैं आपका Nodal Analysis के बारे में। जो नेक्स्ट लास्ट यूनिट थी that is mesh analysis, और ये वाली जो यूनिट होगी इसका नाम होगा आपका Nodal Analysis. तो अब हम स्टार्ट करते हैं आपका Nodal Analysis. Nodal Analysis, ठीक है, Nodal Analysis. तो देखिए Nodal Analysis, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए what is the difference between node and a junction. आपको सबसे पहले किसके बीच में डिफरेंस पता होना चाहिए, नोड आपका क्या होता है और साथ में आपका जंक्शन क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं आपका नोड के बारे में। What is a node? Node आपका क्या होता है? नोड आपका वो होता है जहां पे दो या उससे ज्यादा एलिमेंट्स को आपका क्या किया जाए, कंबाइन किया जाए, उसको बोलते हैं आपका क्या होगा, वो नोड होगा आपका, ठीक है। तो नोड आपका क्या होगा, नोड is a point, एक ऐसा पॉइंट है जहां पे वेयर, वेयर टू और मोर एलिमेंट्स, या तो दो एलिमेंट्स हों या दो से ज्यादा हों, टू और मोर एलिमेंट्स, एलिमेंट्स कंबाइंड टुगेदर, ठीक है। जहां पे दो या दो से ज्यादा एलिमेंट्स आपके एक साथ क्या हो जाएं, कंबाइन हो जाएं, उसको क्या बोलते हैं आपका, उसको आपका नोड बोलते हैं। सिमिलरली जंक्शन आपका क्या होता है, जहां पे तीन या उससे ज्यादा एलिमेंट्स को आपका जोड़ दिया जाए तो उसको बोलते हैं आपका जंक्शन, ठीक है। तो वैसे तो इसका नाम आपका होना चाहिए कौन सी एनालिसिस, ये जो अभी हम आपका पढ़ रहे हैं ये that is called junction analysis, ठीक है। लेकिन हम इसका नाम क्या बताते हैं, जैसे मोस्ट बुक्स के अंदर आपको पाया जाता है that is Nodal Analysis, ठीक है। तो यहाँ पे आपका what is junction, junction is a point, junction आपका वो पॉइंट है, junction is a point where, where three और more elements, three और more elements, element, element combine together, जहां पे तीन या तीन से ज्यादा एलिमेंट एक साथ क्या हो जाएं, जिस पॉइंट के ऊपर आपके कंबाइन हो जाएं, उस पॉइंट को आपका बोलते हैं क्या होगा, वो जंक्शन आपका होगा। ये सिमिलरली ऐसे ही होता है जैसे आपका ट्रेन के अंदर हम देखते हैं, एक तो आपका कहलाता है ट्रेन के अंदर आपने देखा होगा हाल्ट, हाल्ट बोलते हैं एच ए एल टी, ठीक है, हाल्ट आपका होता है। और एक आपका क्या होता है ट्रेन के अंदर जंक्शन आपका होता है, ठीक है। जंक्शन आपका क्या होता है और हाल्ट आपका क्या होता है, हाल्ट आपका वैसे होता है जैसे मान लीजिए आपका यहाँ पे कोई लाइन है, this is railway line, और यहाँ से आपकी रेल जा रही है, तो यहाँ पे आपका कोई बीच में स्टेशन आ गया, ठीक है, कोई स्टेशन आ गया जहां पे ट्रेन रुकी है, ठीक, जैसे पैसेंजर ट्रेन आपकी मोस्टली होती हैं जहां पे रुकती हैं आपकी, और वहां से कोई और लाइन नहीं जा रही, जैसे यहां से अगर आपकी कोई और लाइन चली जाएगी तब तो इसको कहेंगे आपका क्या होगा, that is इसको बोलते हैं आपका जंक्शन, अदरवाइज इसको क्या बोलते हैं हम, हाल्ट बोलते हैं आपका, ठीक है, क्या बोलते हैं आपका, हाल्ट, ठीक है। तो यहाँ पे जब आपके दो स्टेशन, जैसे यहाँ पे एक यहाँ पे है मान लीजिए आपका, आ, आ, कोटा, ठीक है, और यहाँ से उसी के साथ में आपका कोई और दूसरा स्टेशन है, कोटा मान लीजिए बैराज है या कुछ और है आपका, ठीक है, चंबल बैराज है, तो यहाँ से आपका चंबल अगर आपका आएगा तो इस टाइप से अगर हम बात, बात करें, ठीक है, मतलब चंबल आपकी रिवर का जो जंक्शन होगा, इस टाइप की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो आपका स्टेशन होगा जहाँ पे कोई और कनेक्टिंग नहीं है, ठीक है, इसको बोलते हैं आपका ये जो बीच में आपका होगा हाल्ट होगा। तो हाल्ट ऐसे ही है आपका जैसे आपका नोड होता है। नोड का मतलब आपका क्या हुआ, जैसे अगर मान लीजिए आपके पास में एक वोल्टेज सोर्स है, ठीक है, और यहाँ पे आपने क्या कनेक्ट किया हुआ है, एक रेजिस्टेंस कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है, तो इस पॉइंट को आपका क्या बोलते हैं, इस पॉइंट को आपका बोलेंगे दैट इज ए नोड। इसको क्या बोलेंगे आपका, नोड आपका बोलेंगे, ठीक है। और जंक्शन आपका क्या होता है, जंक्शन आपका वो होता है, ये तो आपका एक ही हो गया, ये तो एक ही ब्रांच आपकी बोलेंगे इसको, और यहाँ पे अगर आपका ऐसे हो गया इस टाइप से, ठीक है, तो इसको हम बोलेंगे, इस पॉइंट को आपका क्या बोलते हैं, this point is called junction, ठीक है, जहाँ से दो या तीन स्टेशंस के लिए, मतलब तीन स्टेशन कम से कम आपका क्या हो, कनेक्टिंग हो आपके। जैसे आप इसको ऐसे समझ सकते हो भाई, यहाँ से आपका दिल्ली है, ठीक है, यहाँ से आपका क्या है, दिस इज कॉल्ड गाजियाबाद, ये आपका गाजियाबाद है, ठीक है, और यहाँ से आपकी एक और आपका जा रहा है, यहाँ से आपका रूट जा रहा है एक कलकत्ता के लिए, ठीक है, और एक आपका मान लीजिए यहाँ से गाजियाबाद से आपका रूट निकल रहा है कहाँ के लिए, आ, ये आपका देहरादून के लिए, ठीक है। तो इस टाइप का आपका जो होगा, जहाँ से आपका आगे भी आपकी कनेक्टिविटी होगी, जैसे गाजियाबाद से आगे आपका सहारनपुर मेरठ होते हुए, आ, मेरठ सहारनपुर होते हुए आपका वापस अंबाला की तरफ अगर आपका आते हैं तो यहाँ से आपका होगा ये गाजियाबाद की कनेक्टिविटी होगी, तो गाजियाबाद वाले को हम क्या बोलेंगे, it is called a junction. इसको क्या बोलेंगे आपका, जंक्शन आपका बोलेंगे, ठीक है। तो जंक्शन आपका वो होता है जहां पे तीन या उससे ज्यादा आपके मिले, ठीक है, और आपका नोड आपका क्या होता है जहां पे दो मिले, ये आप याद रखिएगा। इसको बोलते हैं आपका क्या, जंक्शन, और इसको क्या बोलते हैं आपका, नोड बोलते हैं, जहां पे दो एलिमेंट आपके क्या हो जाए एक साथ कंबाइन आपके हो जाए, ठीक है। So this is called a node and it is called a junction. ये आपको डिफरेंस समझ में आया होगा क्या क्या डिफरेंस होता है आपका नोड और जंक्शन के बीच में, ठीक है। अब हम यहाँ पे आगे बढ़ने से पहले आपका आ, आ, इसके अंदर आपका पढ़ेंगे KCL, किरचॉफ्स लॉ का एक और फॉर्म है दैट इज KCL. एक किरचॉफ्स लॉ आपने पहले पढ़ा था, ठीक है, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ, और एक किरचॉफ्स लॉ आपका यहाँ पे पढ़ेंगे that is kirchoff's currentlaw, ठीक है। तो नेक्स्ट आपका आएगा किरचॉफ्स लॉ के अंदर, किरचॉफ्स लॉ के अंदर आपका क्या आएगा, किरचॉफ्स करंट लॉ, जिसको आपका बोलते हैं KCL, ठीक है, करंट लॉ। तो ये जो आपकी Nodal Analysis बोले, ठीक है, ये आपकी किसके ऊपर डिपेंड करती है, ये आपकी डिपेंड करती है किसके ऊपर, KCL के ऊपर। और KCL आपका क्या कहता है, KCL आपका बताता है the sum of all the current at a junction, ठीक है, जितने भी आपके करंट होंगे किसी भी जंक्शन के ऊपर उनका सम क्या होना चाहिए, जीरो आपका होना चाहिए। Sum of all the current, sum of all the current, sum of all the current at a junction, at a junction is zero. ठीक है, जितने भी आपके करंट होंगे उन सभी का सम आपका क्या होगा, जीरो आपका होगा। कैसे? जैसे मान लीजिए भाई ये आपका कोई जंक्शन है, यहाँ पे आपका डिफरेंट तरह से आपका करंट आ रहा है, यहाँ से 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 आ रहा है और यहाँ पे आपका जा रहा है। ठीक है, तो क्या होगा आपका, ये आपका करंट मान लीजिए I one है, this current is I two, this current is I three, this is I four, this is I five, this is I six. ठीक है, तो हम यहाँ पे आपकी एनालिसिस किस टाइप से करते हैं, हम यहाँ पे जैसे जो Nodal Analysis के अंदर करेंगे, जैसे सर्किट जब आपका सोल्व करते हैं उसी के हिसाब से मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आपकी अजम्पशन लेते हैं हम, क्या लेते हैं आपकी अजम्पशंस। ठीक है, अजम्पशन आपकी कैसे लेंगे, अजम्पशंस आपकी ऐसे हो जाएँगी। अजम्पशंस के अंदर आपका सबसे पहली चीज तो आ, कि जो आपके इनकमिंग करंट हैं, जितने भी करंट आपके आ रहे हैं उन सभी को आपका लेंगे नेगेटिव, और जो आपके आउटगोइंग करंट हैं जो बाहर जा रहे हैं उनको आपका लेंगे पॉजिटिव। ठीक है, तो यहाँ पे आपके अजम्पशन लेते हैं इनकमिंग करंट, इनकमिंग करंट, जितने भी इनकमिंग करंट है उनको लेंगे आपका क्या, नेगेटिव, और जो आउटगोइंग करंट है उनको लेंगे आपका क्या, पॉजिटिव। आउटगोइंग करंट को आपका लेंगे क्या, पॉजिटिव। ठीक है, तो इसके हिसाब से अगर इस अजम्पशन को आपका माने तो यहाँ से इसका जो आपका कंक्लूजन निकलेगा वो आपका देखिए क्या आएगा। यहाँ से हम इसको कह सकते हैं भाई माइनस का I one current है क्योंकि इनकमिंग है आपका, फिर माइनस का आई टू भी है आपका, ये भी इनकमिंग है, I three भी आपका इनकमिंग है यहाँ से, आई फोर भी आपका इनकमिंग है। ठीक है, और फिर आपका क्या हो जाएगा, प्लस का आई फाइव है प्लस आई सिक्स है, दिस इज इक्वल टू क्या है, जीरो है। यानी कि sum of all the current at a node is zero, यानी कि आपका जितना इनकमिंग करंट होगा, अगर हम इसको दूसरी तरफ ले जाएँ तो आपका क्या कंक्लूजन निकलेगा, I five plus I six, और दूसरी तरफ जाके क्या हो जाएँगे आपके प्लस आपके आ जाएँगे, यानी कि I one plus I two plus I three plus I four. ठीक है, इन सभी का आपका सम क्या हो जाएगा, इन सभी का सम आपका क्या होगा, जीरो। या फिर हम कह सकते हैं sum of all the outgoing current it is equal to sum of all the incoming current. तो यहाँ से आपका एक और कंक्लूजन हम बता सकते हैं, सम ऑफ ऑल द, इसी स्टेटमेंट का आपका आगे एक्सपेंशन है ये, sum of all the incoming current, all the incoming current, sum of all the incoming current it is equal to sum of all the outgoing current, sum of all outgoing current. ठीक है, ये आपका क्या होगा, बराबर आपका आ जाएगा। ठीक है, ये इसी स्टेटमेंट की आपकी क्या है, एक्सपेंशन है। आप इसको आगे आपका इस तरीके से लिख सकते हो। अब ये तो आपकी होगी एक डेफिनेशन, ठीक है, कि sum of all the incoming current और आउटगोइंग करंट आपके क्या होंगे, पॉजिटिव आपके होंगे। ठीक है, और आपकी क्या बताता है KCL, आपका क्या बताता है, KCL आपका बताता है कि यहाँ पे जैसे आपने, अ, केवीएल के अंदर क्या पढ़ा था, केवीएल के अंदर आपने पढ़ा, केवीएल आपका बताता है भाई कि ये आपका बताता है कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। किसका बताता है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के बारे में।
ठीक है, यानी कि आपका क्या होगा, जितनी एनर्जी आपकी डिलीवर की जाएगी उतनी एनर्जी आपकी क्या हो जाएगी, कंज्यूम आपकी हो जाएगी। ठीक है, उसको हम वहाँ से आपका देखते हैं। तो यहाँ से आपका इसको हम कैसे देखेंगे, देखो इसको हम इस तरीके से समझ सकते हैं। करंट आपका क्या होता है, current is only the flow of charge. तो जितना चार्ज आया उतना आगे चला गया, तो इसको बोलते हैं आपका कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। इसको क्या बोलेंगे आपका, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज। ठीक है, तो ये आपका बताता है किसके बारे में, ये आपका बताएगा भाई conservation of, conservation of charge के बारे में। ठीक है, ये आपका बताता है कंजर्वेशन ऑफ चार्ज के बारे में, आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, और आपका जैसे कई बार एग्जाम्स के अंदर ये भी पूछ लिया जाता है कि KCL या फिर आपका केवीएल दोनों के बारे में, भाई किरचॉफ्स लॉ आपके किस टाइम पे एप्लीकेबल नहीं होते। तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि के-, किरचॉफ्स लॉ की सिर्फ एक डिसएडवांटेज है कि वो आपके कहां कब आपके एप्लीकेबल नहीं होते हैं, किरचॉफ्स लॉ आपके तब एप्लीकेबल नहीं होते जब आपका नेटवर्क क्या हो, डिस्ट्रीब्यूटेड नेटवर्क हो। ठीक है, तो आपका यहां से लिख सकते हैं Kirchhoff's law, Kirchhoff's law are not applicable, are not applicable to, to distributed network. कौन से नेटवर्क के लिए, डिस्ट्रीब्यूटेड सर्किट या फिर डिस्ट्रीब्यूटेड नेटवर्क के लिए आपका। ठीक है, डिस्ट्रीब्यूटेड नेटवर्क के केस में आपका किरचॉफ्स लॉ क्या नहीं होता, एप्लीकेबल नहीं हो पाता है। ठीक है, तो ये आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और आपका किरचॉफ्स लॉ कब एप्लीकेबल होता है, किरचॉफ्स लॉ आपके एप्लीकेबल होंगे these are KVL and KCL, या फिर Kirchhoff's law, Kirchhoff's law are applicable, are applicable to किस किस के केस में आपका क्या होते हैं भाई, आपका लम्प्ड नेटवर्क। लम्प्ड का मतलब होता है जहां पे, जैसे यहाँ पे है आपका, यहाँ पे हम वोल्टेज सोर्स को अलग कर सकते हैं, करंट को आपका, सॉरी रेजिस्टेंस को आपका अलग कर सकते हैं, करंट सोर्स को आपका अलग कर सकते हैं। तो उस नेटवर्क को आपका बोलते हैं कौन सा नेटवर्क होगा, लम्प्ड नेटवर्क आपका आएगा। और डिस्ट्रीब्यूटेड नेटवर्क आपका कौन सा होगा, डिस्ट्रीब्यूटेड नेटवर्क आपका वो होगा जहां पे आपका जो रेजिस्टेंस, इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस है वो आपके पूरे सर्किट के अंदर डिस्ट्रीब्यूटेड हो और उनको अलग ना किया जा सके। ठीक है, तो उसको बोलते हैं आपका क्या, डिस्ट्रीब्यूटेड नेटवर्क। तो किरचॉफ्स लॉ इस केस में एप्लीकेबल नहीं होते, बाकी केस में आपके हर केस में आपका एप्लीकेबल होगा। Kirchhoff's law are applicable to lumped network. ठीक है भाई, लम्प्ड के केस में भी आपका एप्लीकेबल होगा। और कहां पे आपका एप्लीकेबल होगा, ये आपका एप्लीकेबल होगा लीनियर के लिए। लीनियर का मतलब जैसे आर, एल और सी है आपका उस टाइप से। नॉन लीनियर के लिए भी आपका एप्लीकेबल कर सकते हैं। ठीक है, नॉन लीनियर का मतलब जिस सर्किट के अंदर आपके डायोड या फिर ट्रांजिस्टर वगैरह हो वहां पे भी आपका एप्लीकेबल होगा। और आपका कहां पे एप्लीकेबल हो सकता है, time variant, time variant, time variant के लिए भी आपका एप्लीकेबल कर सकते हैं। टाइम वेरिएंट का मतलब जो टाइम के साथ में आपके वेरी हो रहे हैं, नॉन लीनियर टाइप का आपका कोई एलिमेंट हो, और टाइम इनवेरिएंट के साथ में, ठीक है, टाइम इनवेरिएंट, या फिर आपको जो भी आपके दिमाग में एक्टिव पैसिव एलिमेंट सभी के केस में आपका क्या होता है, किरचॉफ्स लॉ को हम एप्लीकेबल कर सकते हैं। ठीक है, सिर्फ एक ही डिसएडवांटेज है कि इसको डिस्ट्रीब्यूटेड नेटवर्क के केस में हम एप्लीकेबल नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो ये था मैंने आपको बताया किसके बारे में, किरचॉफ्स KCL के बारे में। अब हम इसके अंदर Nodal Analysis जो आपकी होती है, यानी कि जैसे, अ, ये तो मैंने आपको बता दिया सिंपल आपकी डेफिनेशन जो बुक्स के अंदर आपकी मिलती है।
अब हम इसके अंदर आपकी जो मेन आपका है कि किस तरीके से आपके किसी भी गिवन नेटवर्क को हम Nodal Analysis से आपका सोल्व कर सकते हैं। Nodal Analysis को समझने के लिए सबसे पहले हम लेते हैं आपका एक नेटवर्क, ठीक है। आपका मान लीजिए जैसे आपने पहले लिया था मेश एनालिसिस के अंदर, उसी नेटवर्क को अब हम इसमें सोल्व करेंगे आपका Nodal Analysis लेके। तो आपका एक नेटवर्क बना लेते हैं सबसे पहले आपका। So this is R six, this is R six, ये आपके आर सिक्स ब्रांच है। यहाँ पे आपका आर टू ब्रांच है, जैसे आपने पहले बनाया था, this is R, this is R two, this is R four, ठीक है। यहाँ पे आपका है R three, this is voltage source V two, शायद आपने ऐसे ही बनाया होगा। यहाँ पे आपका है this is V three, V one, ठीक है। और यहाँ पे आपका क्या है, this is a resistance, ठीक है। ये आपका क्या है, रेजिस्टेंस है आपका। So this resistance is R one and this resistance is R five, ठीक है। इस तरीके से आपकी कुछ ब्रांच गिवन है। तो यहाँ पे आपका कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि गिवन नेटवर्क के अंदर आप बताइए कि इसके अंदर कितने नोड होंगे और कितने आपके जंक्शन होंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से लेके और यहाँ तक आपका क्या है, वोल्टेज सोर्स है। इसको आप ये मत समझिए आपके इंडिविजुअल हैं, ये आपका एक ही सोर्स है। सिमिलरली यहाँ से आपका क्या है, ये आपका आर फाइव है। <coughs> तो कभी भी आप इसको ऐसे कैलकुलेट मत कीजिए कि भाई ये आपका एक नोड हो गया, ये आपका दूसरा नोड हो गया, ये आपका तीसरा नोड हो गया, इस तरीके से नहीं। कई बार स्टूडेंट क्या करते हैं, और ऑप्शन में भी मिलता है इस तरीके से आपको one two three four five six, six आपके हैं, सिक्स आपके क्या हैं यहाँ पे आपके, आ, ज-, आ, आ, नोड हैं आपके, ठीक है। लेकिन नोड की आपकी आइडेंटिफिकेशन कैसे होती है, नोड की आइडेंटिफिकेशन ऐसे होती है, यहाँ से इस पॉइंट से लेके और इस पॉइंट तक, मान लीजिए आप पॉइंट दे दिया आपने ए, इसको आपका देंगे बीच वाले को बी, इसको देंगे आपका सी क्योंकि यहाँ पे आपका मिल रहा है भाई दो या दो से ज्यादा, इसको देंगे D, this is called E, और यहाँ से आपका क्या देंगे एफ, ठीक है। इस तरीके से आपका दे सकते हैं। तो छह तो हैं आपके, लेकिन आपका जो करने का तरीका है वो आपका गलत है, ठीक है। आप इसको इस तरीके से भी समझ सकते हो, <coughs> सॉरी कर सकते हो, जैसे यहाँ से लेके यहाँ तक आपका एक हो गया। कई स्टूडेंट्स ऐसा भी करते हैं, एक, एक ये दो, यहाँ पे आपका फिर समझेंगे तीन है आपका, this is four, this is five, this is six, this is seven, seven आपके बता देंगे, लेकिन यहाँ पे सेवन नहीं है, यहाँ पे आपके सिर्फ कितने हैं आपके छह हैं आपके, ठीक है। छह आपके क्या कहेंगे, नोड कहेंगे। अब जंक्शन आपके कितने हैं, जंक्शन वो होते हैं जहां पे तीन ब्रांचेस कम से कम आके मिले, ठीक है। तो तीन ब्रांचेस आपकी कहां पे मिल रही हैं, देखो इस पॉइंट के ऊपर आपका तीन ब्रांचेस मिल रही हैं, इस पॉइंट के अंदर आपकी तीन ब्रांचेस हैं, इस पॉइंट के अंदर आपकी तीन ब्रांचेस हैं, और इस पॉइंट के अंदर भी आपकी कितनी ब्रांचेस हैं, तीन ब्रांचेस हैं, ठीक है। तो आपका ए, इसको बोलेंगे आपका कौन सा, बी, और ये आपका क्या है, this is called सी, इसको आपका बोल देंगे भाई सी है आपका ये, this is सी, और इसको आपका बोल देंगे this is D, ये आपका कौन सा है, this is D, ठीक है, it is called D, ये आपका क्या है, डी है आपका। तो इस तरीके से आपका बोलेंगे। इसको हटा देते हैं भाई यहाँ से, ये आपका नहीं है कुछ भी, और यहाँ पे भी नहीं है, ठीक है, क्योंकि हमें क्या करना है, अब यहाँ पे Nodal Analysis करनी है।
तो Nodal Analysis के लिए सबसे पहले हमारे पास में क्या चीज जरूरी है, सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे नोड की आइडेंटिफिकेशन होनी जरूरी है, ठीक है। तो स्टेप फर्स्ट आपका क्या होगा, स्टेप फर्स्ट आपको क्या करना है, स्टेप फर्स्ट आपको देखने कितने नोड हैं आपके। स्टेप फर्स्ट आपका यही होगा, <coughs> ठीक है। स्टेप फर्स्ट आपका क्या है, identify, identify, identify the junctions. आपको सबसे पहले क्या आइडेंटिफाई करना है, जंक्शन को आइडेंटिफाई करना है, नोड को नहीं। नोड से आपका कोई लेना देना, नोड तो ये भी है आपका, ठीक है। आपको किससे आपका क्या आइडेंटिफाई करना है, आपको जंक्शन के बारे में आपको आइडेंटिफाई करना है, कितने जंक्शन है आपके, ठीक है। अब फिर उसके बाद में जब जंक्शन आपके आइडेंटिफाई हो जाएँगे तो हम क्या करेंगे, उनमें से, ठीक है, जो आपके आइडेंटिफाइड जंक्शन है उनमें से किसी एक को आपका कर देते हैं हम ग्राउंड। ग्राउंड बोलें या फिर आपका कई बुक्स के अंदर बोल-, बोलते हैं आपका जीरो वोल्ट पे है आपका, या फिर आपका कहीं पे बोलते हैं रेफरेंस नोड है, या फिर आपका कई जगह बोल देते हैं डेटम नोड है। ये सारी चीज आपकी क्या होती है, एक ही होती है, ठीक है। स्टेप सेकंड आपका क्या होगा, स्टेप सेकंड, स्टेप सेकंड आपका होगा इसमें कि आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको एक नोड को, यानी कि जितने भी आपके नोड बने हैं, जैसे यहाँ पे सॉरी जंक्शन आपके बने हैं A B C and D, इनमें से एक जंक्शन को आपका करना है क्या, आपका ग्राउंड, ठीक है। तो सबसे पहली चीज तो यहाँ पे जो Nodal Analysis लिखा हुआ है ये वैसे तो गलत होता है आपका, यहाँ पे क्या होना चाहिए आपका जंक्शन एनालिसिस होना चाहिए, ठीक है। कौन से एनालिसिस, जंक्शन एनालिसिस, ये मैं आपको पहले बता दे, बता चुका हूं, <clears throat> ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या करेंगे, एक, अ, आपका जो जंक्शन होगा उसको हम क्या कर देते हैं, ग्राउंड आपका कर देते हैं, ठीक है। तो स्टेप सेकंड आपका क्या होगा, स्टेप सेकंड इसके अंदर आपका आएगा one of the node, one of the node, ठीक है, ऑफ आइडेंटिफाइड नोड्स, कौन से में से, of identified, identified, identified one of the node बोलें या फिर इसको बोल देते हैं जंक्शन। नोड आपका इसलिए बोल देते हैं क्योंकि दो या दो से ज्यादा होता है आपका, ठीक है, और जंक्शन के अंदर आपके कम से कम तीन आपके होते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे जब जंक्शन एनालिसिस आपकी करनी होती है तो हम करते हैं आपका, आ, आ, सॉरी, तब हम आपका लगाते हैं ये जो आपका रूल मैं आपको बता रहा हूं तब, ठीक है। अदरवाइज नोड अगर आपका रहेगा, जैसे नोड की बात करें भाई, ये भी आपका एक नोड है, ये आपका क्या हुआ, this is voltage, ठीक है, और इसके साथ में कनेक्ट किया हुआ यहाँ से ऐसे, तो यहाँ पे आपके क्या हो रहे हैं, दो जगह आपका ये वोल्टेज सोर्स है और ये आपका क्या है, रेजिस्टेंस है आपका। तो इस तरीके से भी इसको भी हम क्या बोल सकते हैं, नोड आपका बोल सकते हैं भाई। यहाँ पे आपके दो एलिमेंट मिल रहे हैं आपके, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या हो गया, this is also this. अब लेकिन इसके अंदर हम क्या अप्लाई नहीं कर सकते, इसके अंदर हम आपका लूप अप्लाई करने की कोशिश करते हैं जब इस टाइप का नेटवर्क होता है, और जब इस टाइप का नेटवर्क होता है तो हम क्या अप्लाई करने की कोशिश करते हैं, आपका जंक्शन, ठीक है, जंक्शन एनालिसिस, एनालिसिस। तो इसीलिए मैंने आपको बताया one of the node, node का मतलब क्या हुआ, दो या दो से ज्यादा, ठीक है ना, इसीलिए हम उसको क्या बोलते हैं, जीरो वोल्ट, ठीक है ना। देखो भाई आपका नोड और जंक्शन के अंदर आपको डिफरेंस समझ में आया होगा। अब यहाँ पे इसको मैंने क्यों बोला है वन ऑफ द नोड, इसको मैंने इसलिए बोला है क्योंकि देखो कहीं कहीं ऐसा भी हो सकता है कि सिर्फ दो ही ब्रांच हो आपके पास में और आपको लगाना हो क्या, नोडल या जंक्शन एनालिसिस, ठीक है। तो इसीलिए हम इसको क्या बोल रहे हैं आपका नोड बोल रहे हैं, ताकि आप कंफ्यूजन ना रहे, ठीक है। तो आप इसको जंक्शन भी बोल सकते हो वैसे, अभी फिलहाल के लिए आपका क्या बोल सकते हो इसको, जंक्शन, ठीक है। One of the node of identified junction बोलें या फिर नोड बोलें, ऑफ आइडेंटिफाइड जंक्शन, जितने भी आपके आइडेंटिफाइड जंक्शन है उनमें से, ठीक है, हम क्या करेंगे, इज सिलेक्टेड एज, इसको आपका सिलेक्ट करेंगे, is selected as as reference node, या तो आपका बोलें रेफरेंस नोड, ठीक है, रेफरेंस नोड आपका बोल दें, या फिर इसको बोल दें जीरो वोल्ट नोड, ठीक है, क्या बोल दें आपका जीरो वोल्ट नोड, भाई वो आपका जीरो वोल्ट का है, वहां पे वोल्टेज आपकी क्या है, जीरो है। या फिर इसको हम बोल देते हैं ग्राउंड, जी एन डी से आपका रिप्रेजेंट कर देते हैं, जी एन डी, ठीक है, आपने इसको ग्राउंड कर दिया, ये आपका बोल सकते हैं। या फिर इसको हम बोल देते हैं डेटम नोड, ठीक है, आपका क्या बोलेंगे, डेटम नोड आपका बोलेंगे। अच्छा ठीक है, ये तो आपका हो गया, इसमें से एक को करेंगे, लेकिन किसको करेंगे, है ना, लेकिन किसको करेंगे, तो यहां पे हम उसको करते हैं, यहां पे आपका इसी के अंदर आपका पॉइंट लिख देते हैं भाई किसको हम सिलेक्ट करेंगे आपका रेफरेंस नोड, तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट है। तो ये मैं आपको बता देता हूं, देखो कि आ, हम उसको आपका रेफरेंस बनाएंगे या फिर आपका ग्राउंड बनाएंगे जहां पे वोल्टेज सोर्स का एक टर्मिनल, ठीक है, वोल्टेज सोर्स का एक टर्मिनल आपका क्या हो रहा हो, आपका ग्राउंड आपका हो रहा हो, ठीक है, वोल्टेज सोर्स का एक टर्मिनल आपका क्या हो रहा हो, ग्राउंड आपका, ठीक है। तो यहां से आपका देखेंगे वन ऑफ द टर्मिनल किसको बनाएंगे आपका, उसके लिए आपका one of the terminal, one of the terminal of of battery बोले, of one of the terminals of battery, या फिर आपका क्या हो, वोल्टेज सोर्स का, voltage source, one of the terminal of voltage source या फिर बैटरी आपका क्या हो जाए, is grounded, या आपका क्या हो जाए, ग्राउंडेड आपका हो जाए, तो उसको आपका बोलेंगे क्या, आपका रेफरेंस नोड। तो देखो अब यहां पे मैंने आपको बताया चार नोड आपने सिलेक्ट किए, ए बी सी और डी, ठीक है, चार नोड आपके सिलेक्ट कर लिए। अब इसमें से किसको हम ग्राउंड करें वो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखो अगर मान लीजिए आपने किया भाई बी को ग्राउंड, किसको किया, बी को ग्राउंड, बी को ग्राउंड किया, तो ग्राउंड का जो सिंबल आपका होता है उसको इस तरीके से हम रिप्रेजेंट करते हैं भाई, ठीक है। ये आपका किसका सिंबल हो गया, ग्राउंड का आपका सिंबल हो गया। अभी फिलहाल के लिए मैं आपको बताता हूं, जैसे बी को अगर आपने ग्राउंड किया तो क्या होगा आपका, ये जो है आपका वोल्टेज सोर्स प्लस का टर्मिनल है, इसका प्लस का टर्मिनल आपका ग्राउंड हो जाएगा, ठीक है, माइनस का टर्मिनल आपका यहां पे आ जाएगा। लेकिन इसका, इसके साथ में आपके कितने नोड कनेक्ट है, एक तो ये वाला आपका जंक्शन है और एक आपका ये वाला जंक्शन है। तो ये दोनों जो आपके जंक्शन होंगे, ये दोनों जंक्शन आपके क्या हो जाएंगे, आपके अनग्राउंडेड रहेंगे, ठीक है, आपके क्या रहेंगे, अनग्राउंडेड आपके रहेंगे, ठीक है। तो अब इसका मतलब बी को हम क्या नहीं करेंगे, आपका ग्राउंड नहीं करेंगे। फिर आपका आते हैं सी पॉइंट के ऊपर। अगर सी पॉइंट को हम ग्राउंड कर दें तो भाई इसको हम ऐसे कर सकते हैं, इसको बाद में बना सकते हैं, इसको यहां पे बना सकते हैं, आर थ्री और इसको हम एक्सचेंज कर सकते हैं, यानी कि सीरीज के अंदर हम किसी को भी आगे पीछे कर सकते हैं, किसी भी एलिमेंट्स को, ठीक है। तो अगर आपने इसको यहां पे बना दिया, इसको यहां पे बना दिया, तो क्या होगा आपका, इसका पॉजिटिव टर्मिनल आपका क्या हो जाएगा, ग्राउंड आपका हो जाएगा, लेकिन नेगेटिव फिर भी बच जाएगा, सॉरी नेगेटिव वोल्टेज आपकी यहां पे आ जाएगी। ऐसे ही यहां पे जो आपका प्लस और माइनस वाला टर्मिनल है, ये दोनों टर्मिनल आप पे क्या नहीं हुए, ग्राउंड नहीं हुए। और जब ग्राउंड नहीं होंगे तो हमें जो इसकी एनालिसिस है उसमें थोड़ी सी परेशानी आ सकती है, ठीक है। फिर अगर डी को ग्राउंड किया आपने तो डी को ग्राउंड करने से ना तो V2 आपका ग्राउंड हुआ, V2 का कोई टर्मिनल ग्राउंड हुआ, ना ही आपका V1 का कोई टर्मिनल ग्राउंड हुआ, तो इस वजह से हम डी को भी सिलेक्ट नहीं करेंगे। तो इसीलिए अगर मैं आपको बोलूं भाई आप लोगों को सिलेक्ट करना ए टर्मिनल, कौन सा टर्मिनल, ए टर्मिनल। कैसे, देखो ए टर्मिनल को अगर हम यहाँ पे आपका क्या कर दें, ग्राउंड कर दें, तो क्या होगा आपका, यहाँ से इसका नेगेटिव टर्मिनल आपका ग्राउंड हो जाएगा और इसका भी नेगेटिव टर्मिनल आपका क्या हो जाएगा, ग्राउंड आपका हो जाएगा, ठीक है। तो दोनों का जो नेगेटिव टर्मिनल है वो आपका ग्राउंड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से आपका नेगेटिव टर्मिनल को हम क्या कर दें, ग्राउंड कर दें। तो अगर ए को आपका ग्राउंड करेंगे तो आपका क्या होगा, इसका नेगेटिव भी ग्राउंड और इसका नेगेटिव भी आपका क्या हो जाएगा, ग्राउंड आपका हो जाएगा, ठीक है। इसीलिए हम हमेशा, जैसे आपको कई बुक्स के अंदर देखने को मिलता है कि यहाँ पे नीचे वाला जो आपका होता है इसको करते हैं, लेकिन आपको ये देखना है कि वहाँ पे आपके जितने वोल्टेज सोर्स प्रेजेंट है उनका सभी का कम से कम एक टर्मिनल आपका क्या हो जाए, ग्राउंड हो जाए। आपको इस, ये कंसेप्ट आपको दिमाग में बिठाना है, उसके बाद में आपको ग्राउंड करना है, ठीक है। ये नहीं कि आपका अंधाधुंध आप क्या कर दो, यहाँ से आपका ए, आ, किसी भी टर्मिनल को आप उठा के, सॉरी ए टर्मिनल को ग्राउंड कर दो। अगर हो सकता है ये वाला जो सोर्स है, अगर ये सोर्स आपका यहाँ पे होता इस तरीके से, ठीक है, तब हम किसको करते हैं, तब हम करते हैं आपका बी टर्मिनल को ग्राउंड, ठीक है। तब हम इसको ग्राउंड नहीं करते, तब हम इसको ग्राउंड करते हैं ताकि आपके एनालिसिस आसान हो सके, ठीक है ना। अभी फिलहाल के लिए आपका क्योंकि वोल्टेज सोर्स यहाँ पे प्रेजेंट है तो हम क्या करेंगे, आपका इस टर्मिनल को आपका क्या कर देंगे भाई, ए टर्मिनल को आपका ग्राउंड कर देंगे, ठीक है। ये आपको समझ में आया होगा किस टर्मिनल को आपको ग्राउंड करना है, जहाँ पे आपका वोल्टेज सोर्स का एक टर्मिनल कम से कम क्या हो जाए, ग्राउंड हो जाए, ठीक है। उसको हम क्या करते हैं, ग्राउंड करते हैं। अब जब आपने ग्राउंड यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है उसके बाद में आपका क्या प्रोसीजर होगा, तो स्टेप थर्ड के अंदर आपका आते हैं। जैसे आपने इससे पहले किया था, आ, किसके, कौन सी एनालिसिस के अंदर, आ, आपका लूप एनालिसिस या फिर मैश एनालिसिस के अंदर आपने किया कि वहाँ पे आपका क्या होता है, वहाँ पे हम लूप करंट आपका सिलेक्ट करते हैं। क्या सिलेक्ट करते हैं, लूप करंट, और उसको हम क्या मान सकते हैं आपका, आ, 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 आपका आउट, सॉरी, एंटी क्लॉकवाइज या फिर क्लॉकवाइज। सिमिलरली यहाँ पे भी आपका कुछ ऐसा ही है, बट यहाँ पे आपका क्या सिलेक्ट करेंगे हम, वोल्टेज सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। किसकी वोल्टेज, जो यहाँ पे जंक्शन आपके बच गए हैं उनकी वोल्टेज को हम एज्यूम कर लेंगे, ठीक है, कि वहाँ पे आपकी कुछ ना कुछ वोल्टेज जरूर है। तो यहाँ से नेक्स्ट आपके क्या है, assume, assume the voltage, assume the voltage या फिर पोटेंशियल एट रिमेनिंग जंक्शन, ठीक है। आपको एज्यूम करनी है वोल्टेज या फिर इसको बोले पोटेंशियल एट रिमेनिंग जंक्शन। भाई एक को तो आपने क्या कर दिया, ग्राउंड कर दिया आपका, ठीक है। तो बाकी के जितने बचे उसके ऊपर आपका क्या सिलेक्ट करेंगे हम, वोल्टेज आपकी एज्यूम कर लेंगे। जैसे यहाँ पे इसके एक ऊपर हम मान लें वीबी, ठीक है, वोल्टेज वीबी है आपकी बी जंक्शन के ऊपर, यहाँ पे सी है आपकी सी जंक्शन के ऊपर, वीडी, वीसी है आपकी, और यहाँ पे आपका क्या है, वीडी है आपकी, ठीक है। That is, इसका मतलब आपका अभी आपके यहाँ पे तीन नजर आ रहे हैं, तो यहाँ पे तीन आपके क्या हो जाएँगे, तीन आपके आ, वोल्टेज आपके हो जाएंगे, और इन वोल्टेजेस को बोलते हैं आपका नोड वोल्टेज। कौन सी वोल्टेज बोलते हैं? नोड वोल्टेज, ठीक है। नोड क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि नोड का मतलब होता है जहां पे कम से कम दो पॉइंट मिले, तो क्योंकि यहाँ पे दो से ज्यादा है तो भी आपका ये क्या कहलाएगा? नोड ही कहलाएगा आपका, ठीक है। तो नोड और ये बात आप याद रखिए, नोड और जंक्शन के अंदर आपका क्या है, जो जंक्शन आपका होता है वो आपका नोड भी होता है, लेकिन जो नोड होता है वो जरूरी नहीं आपका जंक्शन हो, ठीक है। जो नोड होता है वो जरूरी नहीं आपका क्या हो, जंक्शन आपका हो, ठीक है। इसी वजह से हम इस एनालिसिस को कई बार Nodal Analysis भी बोलते हैं, क्योंकि जो जंक्शन होगा वो अपने आप में क्या हो जाएगा, नोडल आपका हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका डिफरेंस है। तो यहां से मैं आपको इसको लिख देता हूं, a node, a node is a junction, is a junction. Node को हम क्या बोल सकते हैं आपका, जंक्शन बोल सकते हैं, but junction, but junction, sorry उल्टा बोल दिया, a junction is a node. A junction आपका क्या होगा, एक जंक्शन आपका क्या होगा, नोड आपका होगा, ठीक है। यहां से जंक्शन जो आपका होगा that is a node, a junction is a node, a junction is a node, is a node, इसको बोल देते हैं आपका नोड आपका होगा, ठीक है भाई। A junction is a node, but node will not be a junction, junction is a node, ठीक है। जंक्शन आपका नोड होगा, नोड कह सकते हैं जंक्शन को, बट जो आपका यहां से इसको कट कर देते हैं भाई, बट जो आपका node, node will not, will not be a junction, लेकिन नोड को हम हमेशा जंक्शन नहीं बोल सकते, ये बात आप हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। तो इसीलिए हम इसको एनालिसिस को भी Nodal Analysis बोलते हैं, क्योंकि जो जंक्शन आपका होगा वो अपने आप में क्या कहलाता है, नोड कहलाता है। और इसी वजह से मैंने आपको यहां से आपको बताया वन ऑफ द नोड, यानी कि आपका जो, अ, जंक्शन आपका है वो ऑटोमेटिकली आपका क्या है, नोड है आपका। तो एज्यूम द वोल्टेज, आपको क्या एज्यूम करनी है, वो, अ, अ, वोल्टेज या फिर पोटेंशियल आपका बोले कहाँ पे, जंक्शन पे। और जंक्शन अपने आप में क्या कहलाएगा, जंक्शन आपका अपने आप में क्या बोल, बोलेगा आपका नोड, ठीक है। तो इस वोल्टेज को आपका बोलते हैं नोडल वोल्टेज। कौन सी voltage, nodal voltage. That is आपकी कौन कौन सी यहाँ पे वीबी है आपका, वीसी है आपका, और यहां से आपका क्या है, वीडी है आपका, ठीक है। ये आपकी क्या हो जाएंगी, आपकी जंक्शन या फिर नोड वोल्टेज आपकी कहलाएंगे, ठीक है। अब देखो यहां से हमें कैसे निकालना है आपका, कि किस तरीके से आपका क्या एज्यूम करें आपका, आ, यहां से आपका किस तरीके से इसकी सॉरी एनालिसिस आपकी आगे बढ़ाएं। तो देखो एनालिसिस को आगे बढ़ाने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे जितने भी करंट हैं आपके, मान लीजिए ये आपका आपने जंक्शन आपका एक तो आपका जीरो हो गया, this is called zero volt, इसको बोलते हैं आपका जीरो वोल्ट। ये तो आपका यहाँ पे तीन जंक्शन आपके बच गए, तो तीनों जंक्शन के ऊपर हम आपका क्या करेंगे, यहाँ पे आपका करंट मान लेंगे, ये करंट आपका आउटगोइंग है, ये करंट भी आपका आउटगोइंग है, और ये करंट भी आपका क्या है, आउटगोइंग है, ठीक है। तो स्टेप फोर, स्टेप फोर आपका क्या कहलाएगा, step four, step four, all the currents, all the current, all the current At a junction, at a junction या फिर इसको बोल देते हैं आपका क्या, नोड, ठीक है। All the current at a junction या नोड will be outgoing. हम क्या मान के करते हैं, सारे के सारे करंट आपके क्या होंगे, आउटगोइंग होंगे। आउटगोइंग क्यों होंगे, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया कि भाई आउटगोइंग करंट को हम क्या बताते हैं, आपका पॉजिटिव बताते हैं, ठीक है, और इनकमिंग करंट को आपका क्या बताते हैं, नेगेटिव आपका बताते हैं, ठीक है। तो यहां से आपका जितने भी करंट होंगे वो सारे के सारे आपके क्या होंगे, आउटगोइंग होंगे, ये हम मान लेते हैं जब तक कि करंट की डायरेक्शन गिवन ना हो, ठीक है। तो यहां से until the direction of current, until the direction of current is not provided, direction of current, जैसे अगर आपका किसी क्वेश्चन के अंदर आपकी यहां से डायरेक्शन आपकी दे दी हो, जैसे डायरेक्शन यहां पे आपकी इस तरीके से असाइन कर दी है, तब तो उसको हम उसी तरीके से लेंगे, भाई इसको आपका इनकमिंग करंट मान लेंगे। अदरवाइज अगर आपका नहीं गिवन है तो हम क्या मानेंगे उसको, आपका आउटगोइंग करंट आपका एज्यूम करके आगे बढ़ा सकते हैं। Until the direction of current will not provided, will not provided, ठीक है, जब तक कि आपकी डायरेक्शन ऑफ करंट क्या ना हो, प्रोवाइडेड मतलब दी ना हो, ठीक है, तब तक हम उसको ऐसे ही मानेंगे। तो यहां से आपका एनालिसिस कैसे करेंगे, देखिए at node A, at node A, सबसे पहले ए नोड के ऊपर चलते हैं। ए नोड के ऊपर आपकी कितनी वोल्टेज है, यहाँ पे जीरो वोल्ट है आपकी, ठीक है। At node A voltage V A it is equal to आपने क्या सिलेक्ट किया, जीरो वोल्ट आपका सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। नोड ए के ऊपर आपने बता दिया भाई आपका कितना है, जीरो वोल्ट है, यानी कि इसको क्या बना दिया, रेफरेंस नोड, ठीक है। फिर आपका चलते हैं एट नोड बी पे, एट नोड बी पे, ठीक है। अब बी के ऊपर जैसे आपने मैंने आपको बताया आउटगोइंग करंट आपके होंगे, ठीक है, क्योंकि कोई भी करंट आपका गिवन नहीं है, ठीक है, ये आपका करंट गिवन नहीं है यहाँ पे। कभी आप सोचो भाई ये करंट आपका दे दिया है, ठीक है, यहाँ पे आपका कोई भी करंट गिवन नहीं है। तो आप आपका कैसे करेंगे इसके एनालिसिस को, इसके एनालिसिस को हम ऐसे कर सकते हैं भाई, this is VB, VB की आपका यहाँ पे वोल्टेज कितनी है आपकी, वीबी है। तो देखो आउटगोइंग करंट, करंट का सम आपका क्या होना चाहिए, जीरो आपका होना चाहिए। और क्योंकि इस नोड के ऊपर कोई भी इनकमिंग करंट नहीं है तो हम क्या बोलेंगे, जो आपके आउटगोइंग करंट है, से this current is I one, फिलहाल के लिए आपका मान लेते हैं I one, this is I two and this is I three. तो हम क्या लिखेंगे कि यहां पे जो आपका I one है प्लस I to current है प्लस I three current है, ये आपका क्या है, जीरो के बराबर है। क्यों? क्योंकि कोई भी इनकमिंग करंट यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, सारे के सारे करंट आपने क्या मान लिया, आपके आउटगोइंग करंट आपके एज्यूम कर लिए हैं, ठीक है। अब यहां से करंट आपका कैसे सोल्व करते हैं, देखो करंट आपका क्या होता है, जैसे V it is equal to I R होता है, वैसे I it is equal to क्या होता है, V divided by R आपका रहेगा, ठीक है। क्या रहेगा, V divided by R आपका रहेगा। <clears throat> अब यहां से V divided by R अगर आपका होगा तो यहां पे आपकी जो वोल्टेज है ये आपकी कितनी है, VB है आपकी। कौन सी वोल्टेज है, VB है, ठीक है। अब करंट, क्योंकि यहाँ पे आपका सीधा सीधा करंट तो है नहीं आपका, आपने बता दिया भाई करंट I one है, लेकिन I one current कितना है, I one current आपका कितना है ये भी तो बताना है ना। तो यहाँ से आपका क्या होगा, यहाँ से हम इसको बोलेंगे वीबी। सबसे पहले आपकी वोल्टेज कितनी है, नोड की वोल्टेज वीबी है। तो यहाँ से आपका I1 को कैसे लिखेंगे, देखो I1 आपका एक एक करंट को मैं आपको बताऊँगा। I1 current को आपका ले रहे हैं, I1 current यानी कि इस ब्रांच के थ्रू आपका जो करंट आपका जा रहा है। तो इसको हम क्या करेंगे, सबसे पहले आपको क्या लिखना है, वोल्टेज डिवाइडेड बाई रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस तो आपके पास में है R1, लेकिन वोल्टेज आपका कैसे आएगा, ठीक है, वोल्टेज आपका कैसे आएगा। तो देखो इस ब्रांच को हम अलग से बनाते हैं भाई, यहाँ पे आपकी वोल्टेज कितनी है, वीबी है, ठीक है, यहाँ पे आपका रेजिस्टेंस कितना है, R1 है, और यहाँ पे आपका क्या है, दिस इज प्लस और माइनस, और माइनस वाला आपका क्या किया हुआ है, आपने ग्राउंड किया हुआ है, ठीक है। माइनस वाला टर्मिनल कहाँ पे है, जीरो वोल्ट पे है, ठीक है। तो अगर आपका कोई भी इस टाइप से आपका आता है, देखो this is plus and this is minus, और इसको आपने कर दिया ग्राउंड, यहाँ पे आपकी 10 वोल्ट है, ठीक है। तो क्या होगा आपका, जो यहाँ पे ऊपर आपकी आएगी, यहाँ पे आपकी वोल्टेज आ जाएगी 10 वोल्ट, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं बैटरी को बनाऊँ इस तरीके से, तो बैटरी से आप थोड़ा ज्यादा अच्छे से समझेंगे। यहाँ से आपके मान लीजिए बैटरी है और आपने इसको क्या कर दिया भाई, ग्राउंड आपका किया हुआ है, तो क्या होगा, ये आपका क्या है, नेगेटिव वाला जो टर्मिनल है, यहाँ पे आपकी वोल्टेज क्या है, जीरो वोल्ट है। अगर बैटरी है आपकी पांच वोल्ट की, तो ऊपर आपकी कितनी वोल्टेज आएगी, यहाँ पे पांच वोल्ट आएगी, क्योंकि आपका बीच में कोई रेजिस्टेंस तो है नहीं, बीच में आपका क्या नहीं है, रेजिस्टेंस नहीं है, ठीक है। रेजिस्टेंस नहीं होगा तो सेम आपका पोटेंशियल जहाँ तक भी रेजिस्टेंस नहीं होगा वहाँ तक आपका चलेगा, ठीक है। तो इसीलिए आपने क्या किया, इसको कर दिया ग्राउंड, और यहाँ से आपका बताया भाई ऊपर आपकी वोल्टेज कितनी है, फाइव वोल्ट है। सिमिलरली यहाँ पे आपने इसको ग्राउंड किया, यहाँ पे दस वोल्ट का था ये सोर्स, ठीक है। तो यहाँ पे पॉजिटिव टर्मिनल के ऊपर दस वोल्ट है, तो ऊपर आपकी कितनी आ जाएगी, प्लस का टेन वोल्ट आपकी आ जाएगी। सिमिलरली यहाँ पे इसके केस में भी आपका ऐसा ही होगा, यहाँ पे we one voltage है, तो यहाँ पे आप पे कितनी वोल्टेज रहेगी, we one आपकी रहेगी। तो देखो यहाँ पे जो आपका करंट फ्लो कर रहा है, करंट हमेशा इस तरीके से फ्लो करता है। देखो current is always flow from higher potential to lower potential. कैसे भाई, यहाँ पे आपका मान लीजिए दस वोल्ट है, ठीक है, प्लस का टेन वोल्ट है, और यहाँ पे आपका प्लस का फाइव वोल्ट है। तो बताइए करंट आपका किस तरीके से फ्लो करेगा, तो करंट आपका हमेशा कहाँ से कहाँ पे जाएगा, from higher potential to lower potential, यानी कि करंट आपका हमेशा इस डायरेक्शन में फ्लो करेगा। अब अगर मैं इसको उल्टा कर दूँ, यानी कि ऐसे बना दूँ भाई इसको, यहाँ से अगर मैं इसको लिख दूँ दस वोल्ट और इसको मैं बना दूँ पांच वोल्ट, तो करंट अब आपका किस डायरेक्शन में जाएगा, करंट अब आपका इस डायरेक्शन के अंदर जाएगा। So current is always flowing from higher potential to lower potential की तरफ, ठीक है। तो इसका मतलब आपने जैसे वीबी को बनाया यहाँ पे, तो वीबी को आपने एज्यूम कर लिया, वीबी आपका हायर पोटेंशियल पे है, ठीक है। तो करंट आपका यहाँ से इस डायरेक्शन में जा रहा है, तो करंट आपका कितना फ्लो करेगा, मान लीजिए वन ओम का रेजिस्टेंस है, तो करंट कितना होगा यहाँ से, इसको हम लिखेंगे टेन माइनस का फाइव डिवाइडेड बाई, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस है आपका, तभी तो करंट फ्लो कर रहा है। अगर ये भी आपका टेन वोल्ट पे होता, अगर ये भी आपका कितने पे होता, टेन वोल्ट पे, तब कितना करंट फ्लो करता, जीरो। कैसे जीरो फ्लो करता, देखो टेन माइनस का ten divided by one, so this is equal to zero. तब आपका कोई करंट फ्लो करता ही नहीं। करंट सिर्फ तभी फ्लो करेगा जब पोटेंशियल डिफरेंस बनेगा आपका, ठीक है। तो अभी फिलहाल के लिए जैसे मैंने आपको बताया टेन माइनस का फाइव डिवाइडेड बाई यहाँ पे वन ओम का है, so divided by one, so this is equal to five ampere. ये आपका कितना हो जाएगा, फाइव एम्पियर। तो करंट आपका इस तरीके से फ्लो करता है। अब यहाँ पे भी आपका करंट क्योंकि फ्लो कर रहा है तो इसका मतलब आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम क्या लिखेंगे इसको, VB माइनस we one, ठीक है, VB माइनस we one, ठीक है। ये तो आपका यहाँ पे आपका आ गया, और आगे आपका क्या है, माइनस का जीरो है, माइनस का आपका कितना है, जीरो है, ठीक है भाई। इन दोनों का डिफरेंस कितना है, V one minus zero divided by total resistance. Total resistance कितना है इसके पास में, आर वन। तो ये करंट आपका कौन सा हो जाएगा, this current is I one, जो मैंने आपको बताया था, ठीक है। ये करंट आपका कितना होगा, I one आपका होगा। तो मैंने आपको बताया किस तरीके से आपका करंट फ्लो करता है। करंट हमेशा तब फ्लो करता है जब आपका क्या हो, कुछ ना कुछ पोटेंशियल डिफरेंस हो, ठीक है। और वोल्टेज हम इस तरीके से आपका एज्यूम करते हैं। अब कई बार आप लोगों को कंफ्यूजन हो जाती है, अगर आप पॉजिटिव टर्मिनल को ग्राउंड कर दो, आप किसको ग्राउंड कर दो, पॉजिटिव टर्मिनल को, मान लीजिए यहाँ पे आपने ग्राउंड कर दिया है, ठीक है, तो क्या होगा आपका, मान लीजिए टेन वोल्ट का है यहाँ पे, तो अब बताइए भाई यहाँ पे आपकी कितनी वोल्टेज आएगी, तो क्योंकि प्लस वाला टर्मिनल आपने ग्राउंड किया जीरो वोल्ट है, यहाँ पे आपकी माइनस है तो इसको हम बोलेंगे माइनस का टेन वोल्ट, यहाँ पे आपकी वोल्टेज कितनी आ जाएगी, माइनस का टेन वोल्ट आपकी आ जाएगी, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्योंकि नेगेटिव के दोनों ग्राउंड है तो इस वजह से आपकी जो वोल्टेज आपकी आ गई ऊपर, that is we one. यहाँ पे वोल्टेज कितनी आ गई आपकी, we one voltage आ गई है, कहाँ पे, इस नोड के ऊपर, इस नोड के ऊपर आपकी वोल्टेज कितनी है, वी वन है आपकी, ठीक है। तो I one को हम कैसे लिखेंगे, यहाँ से I one को हम लिखेंगे वी बी, सबसे पहले यहाँ से आपका चलना शुरू हुआ, वी बी माइनस का वी वन, क्योंकि यहाँ पे जीरो है, माइनस का माइनस we one, और यहाँ पे इन दोनों का डिफरेंस आपका कितना है, माइनस का जीरो, ठीक है। ये आपका मैंने इसीलिए लिखा माइनस का जीरो, जीरो लिखने की वैसे जरूरत नहीं थी, जीरो मैंने आपको इसलिए बताया कि हो सकता है यहाँ पे आपका ये वाला टर्मिनल, मान लीजिए सर्किट आपका बड़ा हो और ये वाला टर्मिनल आप ग्राउंड ना कर पाए, तब उस केस में आपको कैसे करना है, इस तरीके से आपको करना है, ठीक है। भाई यहाँ पे अगर मान लीजिए आपका वी ए होता तो इसको हम क्या लिखते, इसको हम लिखते वी बी माइनस का we one minus का वी ए डिवाइडेड बाई आपका क्या है, आर वन है, ठीक है। और क्योंकि वी ए आपका क्या है, जीरो है, ठीक है, वी ए आपका कितना है, जीरो है, ठीक है ना, तो इस वजह से मैंने आपको क्या लिख दिया यहाँ पे, जीरो लिख के बता दिया। आप इसको यहाँ पे ऐसे भी समझ सकते हो, भाई इसको चलो बाद में करेंगे, ठीक है, अभी फिलहाल के लिए इसको वी ए लिख के छोड़ देते हैं आपका, ठीक है। तो ये आपका होगा डिवाइडेड बाई आपका कितना हो जाएगा, डिवाइडेड बाई आर वन, ये आपका डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, आर वन. ये आपका कौन सा करंट है, I one current है, ठीक है। सिमिलरली अब आप मुझे बताइए what is current I two, I two current आपका कितना होगा, आई टू करंट यहां से आपका क्या होगा, वी बी, यहां पे वी बी है आपका और यहां पे आपका वी सी है, ठीक है, वी बी माइनस का वी सी डिवाइडेड बाई आपका क्या है, are to है, ठीक है, वी बी माइनस का वी सी डिवाइडेड बाई आपका क्या है, are to है, ठीक है। ये आपका करंट कौन सा हो गया, आई टू करंट, यानी कि इस ब्रांच का करंट, जितनी भी ब्रांच है उन सभी का करंट आपको यहाँ पे लिखना है। प्लस आपका नेक्स्ट आपका करंट भी आउटगोइंग आपने एज्यूम किया हुआ है, तो नेक्स्ट करंट आपका कितना आ जाएगा, वीबी माइनस का VD divided by R six. तो यहां से हम इसको लिखेंगे VB minus का VD divided by R six, ठीक है, this is equal to zero. ये आपका किसके बराबर होगा, this is equal to zero. तो ये आपके अलग-अलग करंट मैंने आपको बता दिए। अब इसको जब हम सोल्व करके लिखेंगे तो इस इक्वेशन से आपका क्या आ जाएगा, देखो यहां से आपका हम इसको लिख सकते हैं VB, VB minus V one, ठीक है, माइनस का वी वन क्योंकि वी आपका क्या है, जीरो है, आपने पहले बताया, डिवाइडेड बाई आपका कितना है, आर वन है, प्लस फिर उसके बाद में VB minus VC divided by आपका कितना है, are to है, फिर आपका VB माइनस का VD divided by आपका कितना है, this is R six, this is equal to zero, ठीक है, ये आपका किसके बराबर है, जीरो के बराबर है। तो इस तरीके से आपकी इक्वेशन आ जाएगी, ठीक है। पहली इक्वेशन आपकी आ गई कौन से नोड पे, एट नोड ए पे, सॉरी एट नोड बी के ऊपर। अब हम इसमें देखते हैं एट नोड सी पे, एट नोड सी पे, ठीक है। अब नेक्स्ट आपकी स्टेज आ गई एट नोड सी। तो सी नोड के ऊपर जब आपका देखेंगे तब आपका सेम ऐसे ही एनालिसिस करेंगे। कैसे, देखो जैसे आपने यहां पे आपके आउटगोइंग करंट आपके माने थे, वैसे ही इस नोड के ऊपर भी हम क्या मानेंगे, इस बार आउटगोइंग करंट मान लेंगे। यहां पे भी आपके कौन से करंट हैं, आउटगोइंग करंट है आपके, ठीक है। पहले वाले को भूल जाइए, पहले वाले में आपने क्या एज्यूम किया था, अब वहां से आपने क्योंकि आपने उसको सोल्व कर दिया है तो उसको आप भूल जाइए। अब हम इस नोड का करंट आपका क्या मानेंगे, इस नोड के सारे के सारे करंट आपके आउटगोइंग मान लेंगे, ठीक है। अब यहां से ये वाला करंट, अब इसके हिसाब से, so this current is I one, this current is I two and this current is I three. अब क्योंकि आपका नोड चेंज हो चुका है तो करंट को हम फिर से आपका वही मान सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। आपको अपने हिसाब से मानना है, आपको यहाँ पे शो नहीं करना है, ठीक है। आपको सिर्फ जब आप एग्जाम के अंदर लिख के आएंगे या फिर एग्जाम के अंदर जब आपको सोल्व करना है, आ, अगर आपका ऑब्जेक्टिव टाइप का पेपर आता है तो आपको सीधा सीधा आप कर सकते हो। कैसे, जैसे मैंने अभी आपको बताया भाई, आ, इस टाइप से, जैसे अभी ये वाला प्रोसेस है। लेकिन जैसे आपका कन्वेंशनल टाइप का पेपर आएगा तब आप उसके अंदर यहां पे इस तरीके से जैसे मैंने आपको लिख के बताया है ऐसे आप वहां पे एज्यूम करके मत बताइए, वहां पे डायरेक्ट आप इक्वेशन लिख सकते हो। कैसे, देखो यहां से आपका ये करंट आपका क्या है, this current is I two, this is I one, this is I three. क्योंकि अगर आपने I one plus I two plus I three फिर से आपने लिखा, ठीक है, तो आपको ये डायग्राम फिर से बनाना पड़ेगा, आपको ये डायग्राम फिर से बनाना पड़ेगा, फिर आपको बताना पड़ेगा कि here we assume, यहां पे आपने एज्यूम किया है किसको, I one, I to और I three को फिर से एज्यूम किया है, कहां पे, एट नोड सी के ऊपर, ठीक है। तो अगर आपको आ, इसी तरीके से करना है तो आप इस करंट को ऐसे भी बता सकते हो, this is I four, this is I five and this is I six, ठीक है। आपका क्या है, I four, I five and I six है, ठीक है। तो यहां से अब एट नोड सी के ऊपर आपका देखते हैं, सी के ऊपर आपका क्या होगा, सबसे पहले I one plus I two plus I three equal to zero. ये इक्वेशन तो आपकी वहां पे भी है क्योंकि सारे के सारे करंट यहां पे भी आपके क्या है, आउटगोइंग है। अब ये वाला करंट आपका कौन सा है, I one current, VC minus का वीबी, वही रूल है आपका सेम, ठीक है। वीसी, वीसी माइनस का वीबी डिवाइडेड बाई आपका करंट, आपका रेजिस्टेंस कितना है, are to है, आपका रेजिस्टेंस क्या है, are to है। फिर आपका क्या है, प्लस VC अब की बार यहाँ पे, क्योंकि ये वाला टर्मिनल आपका ग्राउंड हो गया, जीरो आपका आ गया, यहाँ पे जीरो है, तो यहाँ पे पॉजिटिव के केस में यहाँ पे आपकी कितनी आ जाएगी, V2 voltage आ जाएगी। तो VC माइनस का V2 और माइनस का जीरो डिवाइडेड बाई R3। तो यहाँ से हम इसको लिखेंगे क्या, VC, VC minus V2 minus का जीरो डिवाइडेड बाई आपका कितना रेजिस्टेंस है, R3 resistance है, ठीक है। प्लस नेक्स्ट आपका क्या है, यहाँ पे VC माइनस का VD divided by R4, VC minus का VD divided by आपका क्या है, R4 है, and this is equal to zero, और ये किसके बराबर है आपका, जीरो के बराबर है, ठीक है। तो ये आपका हो गया कौन से नोड के ऊपर, एट नोड सी के ऊपर। आपने कौन से नोड पे किया, सी नोड के ऊपर किया, ठीक है। अब <clears throat> यहां से नेक्स्ट आपका नोड देखते हैं एट नोड डी पे, एट नोड डी पे। अब नोड डी के ऊपर आपका देखते हैं, डी के ऊपर आपका क्या है। तो डी के ऊपर जब हम देखेंगे तो यहां से आपको क्या देखने को मिल रहा है भाई, यहाँ पे फिर से वही एज्यूम करेंगे भाई, ये वाला करंट भी आउटगोइंग है, ये वाला करंट भी आउटगोइंग है और ये वाला करंट भी आउटगोइंग है। अब वीसी वाले जो करंट है उसको हम भूल जाएंगे, यानी कि जैसे नोड चेंज होता है पहले वाली कंडीशन को हम छोड़ देते हैं, ठीक है। वो लिखने के बाद में आपने शॉर्ट आउट किया, उसके बाद में हम उस कंडीशन को क्या कर देंगे, वहीं पे स्टॉप कर देंगे। तो यहाँ पे आपका फिर से क्या होगा, यहाँ पे वीडी, यहाँ पे फिर से तीन करंट हैं, तो तीनों करंट का आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे सबसे पहले आपका आएगा वीडी माइनस का वीबी, सबसे ऊपर वाली ब्रांच वीडी, इन दोनों के बीच में वीडी माइनस का VB divided by R six, so VD minus का वीबी डिवाइडेड बाई आपका क्या हो जाएगा आर सिक्स, प्लस नेक्स्ट आपका क्या आएगा वीडी माइनस का जीरो डिवाइडेड बाई आर फाइव, ठीक है, वीडी माइनस का जीरो डिवाइडेड बाई आपका क्या है आर फाइव है आपका। फिर आपका क्या है plus VD minus VC divided by R four, VD minus का वीसी डिवाइडेड बाई आपका क्या है आर फोर है, और ये आपका किसके बराबर है, जीरो के बराबर है। तो इस तरीके से हम सोल्व करते हैं आपका क्या, Nodal Analysis. अब यहाँ पे आपका देखिए क्या है, यहाँ पे तीन अननोन है आपके, कौन कौन से जो आपने एज्यूम किए थे, एक तो आपका वीबी अननोन है, एक वीसी अननोन है और एक आपका क्या अननोन है, वीडी आपका अननोन है, ठीक है। तो तीनों तीन अननोन है आपके, ठीक है, और तीन आपकी इक्वेशन है, ये फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड। तो तीनों की हम क्या निकाल सकते हैं, यहाँ पे वोल्टेज आपकी निकाल के बता सकते हैं कि यहाँ पे आपकी कितनी वोल्टेज आएगी, ठीक है। एक तो आपका ये हुआ, ठीक है, जो आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। दूसरा आपका क्या है, यहाँ पे देखो आपने क्या लिखा है यहाँ पे सबसे पहले वाले इक्वेशन के अंदर, देखो इस करंट को, यानी कि आई टू करंट को मैं बात कर रहा हूं, यहाँ पे ये जो आई टू करंट आपने इस ब्रांच के अंदर आपका एज्यूम किया था, क्या लिखा आपने VB minus VC divided by R two, ठीक है। और यहाँ पे आपने क्या लिखा है, क्योंकि आपका करंट अब इस डायरेक्शन में था तो आपने इसको लिखा VC minus VB divided by R two, ठीक है। तो जो भी करंट आपका डोमिनेट करेगा, हो सकता है कि इस सर्किट के अंदर या ये जो गिवन सर्किट है इसके अंदर आपका करंट इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा हो यहां से, या फिर हो सकता है इस डायरेक्शन के अंदर फ्लो कर रहा हो। अगर आपका करंट इस डायरेक्शन के अंदर फ्लो करेगा, इस डायरेक्शन के अंदर, तब तो ये पॉजिटिव होगा, ठीक है, और ये आपका क्या हो जाएगा, नेगेटिव। और अगर आपका करंट इस डायरेक्शन के अंदर फ्लो करेगा तो आपका क्या होगा, ये वाला आपका पॉजिटिव होगा और ये आपका नेगेटिव हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर आपका इस डायरेक्शन के अंदर करंट फ्लो कर रहा है तो आपका क्या होगा, वीबी से वीसी की तरफ करंट जा रहा है, वीबी से वीसी की तरफ करंट जा रहा है, यानी कि वीसी लोअर पोटेंशियल पे है और वीबी आपका हायर पोटेंशियल पे है, ठीक है। वीबी आपका किस पोटेंशियल पे है, लोअर पे है, सॉरी हायर पे, और वीसी आपका किस पे है, लोअर पोटेंशियल पे। तो करंट आपका इस डायरेक्शन में जाएगा, तो यहाँ पे इसका जो मैग्नीट्यूड आपका आएगा ये आपका क्या आ जाएगा, पॉजिटिव, ठीक है। इसका मैग्नीट्यूड क्या आ जाएगा, पॉजिटिव, यानी कि आपका जो गिवन डायरेक्शन थी, यानी कि ये वाली जो डायरेक्शन है ये आपकी डायरेक्शन बिल्कुल सही है, ठीक है। अब क्या आपकी ये वाले जो इक्वेशन है ये गलत है? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो वीसी माइनस का वीबी आपने लिखा, वीसी आपका लोअर पोटेंशियल पे है और वीबी आपका किस पे है, हायर पोटेंशियल पे है। तो अगर हम बताते हैं भाई इस डायरेक्शन में आपका करंट फ्लो कर रहा है तो आपका क्या होगा, वीसी से वीबी लिखा आपने, भाई आपने लिखा वीसी से वीबी की तरफ करंट आ रहा है यहाँ पे इस नोड के ऊपर, ठीक है। तो अगर आपका वीसी लोअर पे है, वीबी हायर पे है, तो आपका यहाँ से इसका मैग्नीट्यूड क्या आ जाएगा, नेगेटिव। और नेगेटिव करंट का मतलब आपका क्या हुआ कि जो आपने करंट इस डायरेक्शन में एज्यूम किया था उसका करंट उसकी उल्टी डायरेक्शन में है। नेगेटिव करंट का मतलब आपका क्या होता है, सिंपल ये होता है कि जो आपने करंट की डायरेक्शन आपकी ली है उससे अपोजिट करंट है। ये मैंने आपको पहले मैश एनालिसिस के अंदर भी बताया था, ठीक है। तो ये आपकी हुई तीन इक्वेशन और तीन आपके अननोन। आप इसको बेटर तरीके से आपका निकाल सकते हो जब आपका गिवन डाटा हो। अभी तो यहाँ पे आपका आर वन और वी वन की कोई वैल्यू नहीं है, इस वजह से हम इसको निकाल नहीं पाएंगे, बट जैसे ही आपका गिवन डाटा आएगा तो हम इसको क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये था आपका किसके रिगार्डिंग, Nodal Analysis के रिगार्डिंग इस लेक्चर में। अब हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर आपका देखेंगे इसी से रिलेटेड कुछ numericals. Thank you, thank you so much.